हेलो एवरीवन, तो फिर कैसे हो सारे स्टूडेंट्स। तो यार फाइनली फाइनली जाकर के हमारा HBTU का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। जैसे ही काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ तो बच्चों के दिमाग में थोड़ी सी हड़बड़ी हुई कि भैया जो पूरी की पूरी जो रजिस्ट्रेशन प्रोसेस है वो कैसे करना है। तो आप लोगों की टेंशन हम लोग ना दूर करें तो कैसे हो सकता है। तो इस वीडियो के अंदर हम लोग आपको पूरा रजिस्ट्रेशन प्रोसेस दिखाने वाले हैं, लाइव फिल करके कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट हो रही है, क्योंकि अगर आपने एक भी मिस्टेक कर दी तो आपको बाद में काउंसलिंग में दिक्कत आ सकती है। ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आपका चॉइस फिलिंग भी होगा, तो इसलिए ये रजिस्ट्रेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करता हूं, लेकिन आप लोगों से एक गुजारिश है कि आप लोग यार वीडियो को लाइक नहीं करते, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो यार सब्सक्राइब कर दो, ये थोड़ा सा एक रिक्वेस्ट रहेगा। ठीक है, अब ज्यादा बात नहीं करते तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ।
देखो, सबसे पहले अगर हमें रजिस्ट्रेशन करना है HBTU का तो ऑफिशियल वेबसाइट पर कैसे पहुंचेंगे, तो हमें सर्च करना है HBTU admissions. ठीक है, जैसे ही हम सर्च करेंगे उसके बाद जाकर के हम थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद हमारे सामने ये जो हमारी वेबसाइट है H B T U dot admissions dot nic dot in, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो दे, दे रखा है यहाँ पे registration and choice filling for B Tech counselling 2023 has been started. ठीक है, तो नीचे जो हमें दे रखा है इस वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद जाकर के हमारे सामने ये पोर्टल आ जाएगा। जो ऑलरेडी बच्चों ने रजिस्ट्रेशन कर लिया वो तो डायरेक्ट लॉग इन कर लेंगे, लेकिन अभी तो हम न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद ये इंस्ट्रक्शंस दे रखी हैं, तो पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं तो आपको सारा कुछ समझा ही रहा हूँ। तो फिर जाकर के यहाँ पे आपको I agree पे क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसके बाद हमें यहाँ पे क्या-क्या चीज़ें पूछ रहा है। जेईई मेन का एप्लीकेशन नंबर, कैंडिडेट नेम, ठीक है, तो एप्लीकेशन नंबर सही डालना, उसी से ये अपनी सारी डिटेल्स, रैंक वैंक सब कुछ फेच कर लेगा, क्योंकि अगर आपने गलत किया तो फिर ये आगे प्रोसीड ही नहीं करने देगा। तो उसके बाद कैंडिडेट नेम वो भी करेक्ट होना चाहिए, मदर्स का नेम वो भी आपका करेक्ट होना चाहिए। इसके बाद जाकर के डेट ऑफ बर्थ आपको डालना है, यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ से आप अपना सेलेक्ट कर लोगे। ठीक है, यहाँ से मंथ सेलेक्ट कर लोगे, ऐसे ही यहाँ से ईयर सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद जेंडर सेलेक्ट कर लेना, मेल फीमेल ट्रांसजेंडर, ठीक है, तो मेल पे हमने कर लिया। इसके बाद जो ये कैप्चा दे रखा है वो फिल करके देन जाकर के सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हमने सबमिट पे क्लिक किया उसके बाद जाकर के हमारे सामने ये आ जाएगा। यहाँ पे आपकी पर्सनल डिटेल्स आ रही होंगी, तो वो मैं यहाँ शो नहीं कर पाऊँ क्योंकि बच्चे की डिटेल्स हैं। ठीक है, इसके बाद जाकर के यहाँ पे आपको क्या-क्या फिल करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको यहाँ फिल करना है आपका मोबाइल नंबर, क्योंकि ये मोबाइल नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर आपने यहाँ गलती करी तो फिर आपके जो भी एस एम एस, ये जो भी चीज़ें, ओ टी पी सब होगा वो सब आपको नहीं मिल पाएंगे, फिर आपको ही प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। इसके बाद यहाँ पे आपको email ID that should also being correct, ठीक है, ये भी ईमेल आईडी आपको करेक्ट डाल देनी है। यहाँ कैसे डालनी है आप लोग ऐसे दिखा से देता हूँ मैं, जैसे हम लोग तिरुपत व्लॉग्स वाला ही डाल रहे हैं, तो आप जाकर के यहाँ पे ऐसी जो भी ईमेल करेक्ट है वो डाल दोगे।
इसके बाद आता है हमारा प्राइमरी पासवर्ड। तो प्राइमरी पासवर्ड कैसे बनाना है, देखो बहुत इजी टास्क है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल समझा देता हूँ। जैसे आपका जो भी नेम है तो नेम का फर्स्ट एक कैपिटल लेटर होना चाहिए। जैसे मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, एन कैपिटल हो गया, फिर नेम है तो और सारा स्मॉल में हो गया, ए एम ई, एट लगा दोगे, एट द रेट कह सकते हो। फिर कोई भी ईयर डाल दो, 2003, 2004, जो भी ईयर डालना हो या कोई से भी 4 या 5 डिजिट्स डाल दो, बस बन जाएगा। वही same to same primary confirm password बनाना है। इसके बाद देखो एक सेकेंडरी पासवर्ड बनाने के लिए बोल रहा है। अब ये क्यों बोल रहा है मैं बता देता हूँ थोड़ा सा। सेकेंडरी पासवर्ड इसको भी याद रखना है, वरना बहुत सारे बच्चे पासवर्ड बना लेते हैं फिर भूल जाते हैं, भूलना नहीं है हमें। सेकेंडरी पासवर्ड बनाने के लिए आपको कुछ नहीं, फिर वही सेम प्रोसेस करना है, बट इस पासवर्ड जो प्राइमरी आपने बनाया उससे थोड़ा अलग होना चाहिए। तो किसी और का नेम डाल करके ऐड लगा करके इसी तरीके से। ये क्यों होता है कि मान लो जब आप चॉइस फिलिंग करोगे तो हो सकता है आपसे सेकेंडरी पासवर्ड की डिमांड करी जाए कि या दूसरे डिवाइसेस में करोगे तो, तो इसलिए दोनों पासवर्ड आपको याद रहने चाहिए, प्राइमरी या सेकेंडरी। याद नहीं है तो भैया आप जाकर किसी में नोट करके रख लो। इसके बाद यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन बोल रहा है कौन सी वेबसाइट है जो रेयरली विजिट करते हो या आपका फर्स्ट स्कूल का नेम, तो आप कुछ भी रख सकते हो। What is your neighbour's pet name, जो भी आपका नेबर्स का पेट नेम है तो आप यहाँ पर सिक्योरिटी के लिए जो भी है वो आप यहाँ पर डाल दोगे कि पासवर्ड भूल गए तो आपको इसलिए। फिर यहाँ पर सिक्योरिटी पिन डाल देना है, जो भी ये दे रखा है सेवन सेवन एम सी एटीन, वो डाल करके सबमिट एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। फिर सबमिट एंड नेक्स्ट पे जैसे ही करोगे तो आएगा do you wish to submit, फिर येस पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हमने क्लिक किया तो ये थोड़ा सा टाइम लगाने के बाद जाकर के हमारे सामने आ रहा है, आप ओटीपी आपके मोबाइल पे आया होगा वो आप डाल दो, या आपके ईमेल पे जो ओटीपी आएगा वो डाल दो, दोनों में से कुछ भी आप एक डाल सकते हो। तो मेरे फ़ोन पे आ चुका है ओटीपी, तो मैं यहाँ पे जो ओटीपी मेरे पास आया है मैं वो यहाँ पे देख करके एंटर कर देता हूँ। तो मैंने मोबाइल का ओटीपी यहाँ एंटर कर दिया। फिर यहाँ से मैं जो कैप्चा है वो मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ, देन जाकर के फिर हम आगे प्रोसीड करेंगे। ये करने के बाद वेरीफाई एंड फाइनल सबमिट पे हमें क्लिक कर देना है। जैसे ही हमने किया तो इसके बाद जाकर के आपका नेम और ये सारा कुछ इधर शो हो जाएगा। इसके बाद जाकर के देखो यहाँ कितने स्टेप्स बाकी है अभी। तो सबसे पहला हमने स्टेप कंप्लीट कर लिया, that is the registration form. Second step है हमारा एप्लीकेशन फॉर्म को कंप्लीट करना है, देन जाकर के क्वालिफिकेशन डिटेल्स हमें फिल करनी है, देन जाकर के कॉन्टैक्ट डिटेल फिल करनी है, फिर फाइनल सबमिट करना है, लास्ट में जाके रजिस्ट्रेशन फी भी पे करनी है। तो एक एक करके सारे स्टेप्स कंप्लीट करते हैं। तो देखो यार अभी हम और रजिस्ट्रेशन प्रोसेस देखेंगे, बट उससे पहले बहुत इंपॉर्टेंट बात क्या है कि अभी आप लोगों का जो है ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस कंप्लीट होगा, और जैसे ही कंप्लीट होता है आपने रजिस्ट्रेशन फीस की पे की 2500, इसके जस्ट बाद ही आपका चॉइस फिलिंग स्टार्ट होगा। ये जो चॉइस फिलिंग है वो आपकी बेस्ट होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी ब्रांचेस हैं, उन ब्रांचेस को अच्छे से प्रायोरिटी वाइज लगाना दैट्स दी मोस्ट इंपॉर्टेंट। अगर आपने उसको अच्छे से प्रायोरिटी नहीं लगाई तो बाद में आप पछताओगे, किसी बेकार ब्रांच में मिल जाएगा। आप अच्छा ब्रांच डिजर्व करते होगे, हो सकता है आपकी लाखों रैंक हो, लेकिन अच्छा ब्रांच आप डिजर्व कर सकते हो। तो अगर आपको चाहिए कि आपकी रैंक पे जो बेस्ट ब्रांच आप डिजर्व कर रहे हो HBTU के अंदर, तो आप जाकर के हमारा काउंसलिंग सपोर्ट ज्वाइन कर सकते हो। इस काउंसलिंग सपोर्ट के अंदर आपको मिलता है एक पर्सनल मेंटर जो आपके सारे डाउट्स क्लियर करने वाला है।
सेकंड चीज, आपको मिलता है एक पर्सनल व्हाट्सएप ग्रुप, जिस व्हाट्सएप ग्रुप पे हर एक छोटा से छोटा अपडेट आएगा, क्योंकि अगर आपने एक भी स्टेप मिस कर दिया तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है काउंसलिंग के अंदर। तो ये चीज आपको मिलने वाली है। साथ ही साथ आपको कॉल और मीट की फैसिलिटी मिलेगी, यानी कि जो भी डाउट्स होंगे वो आप कॉल पे सॉल्व करवा सकते हो। चौथी चीज, आपकी रैंक पे जो बेस्ट चॉइस फिलिंग है वो आपको प्रोवाइड होने वाली है। तो इतनी सारी चीज दे रहे हैं, जो भी डाउट्स होंगे सब कुछ क्लियर करने वाले हैं। तो आप सोचोगे इसका प्राइस कितना रख रहे हो भैया, ये थोड़ा सा बता दो। पच्चीस सौ रुपये तो रजिस्ट्रेशन ही लग रहे हैं, तो आप उतना तो नहीं रख दे रहे ना पच्चीस सौ? नहीं यार, हम लोग इसका बहुत अफोर्डेबल प्राइस है, that is triple nine. But यहाँ पे भी आपको ध्यान से सुनना है, triple nine rupees for the H B T U. लेकिन मैं आप ऑब्वियस सी बात है, आप HBTU अगर सोच रहे हो तो UPTU भी सोच रहे हो क्योंकि UPTU के अंदर भी कुछ अच्छा कॉलेज मिल सकता है। तो UPTU प्लस HBTU दोनों काउंसलिंग करवा देंगे आपकी at an affordable price of fifteen double nine. लेकिन हाँ, अगर आप चाहते हो कि नहीं मैं यूपी के अंदर जो भी बेस्ट है उन तीनों में मैं पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ, UPTU, HBTU, triple MUT, तीनों का तीनों एक साथ करना है, तो आप जाकर के हमारा ज्वाइन कर सकते हो तीनों counselling at an very affordable price. वैसे आपको तीन हज़ार का पड़ता है, लेकिन ये आपको पड़ेगा only one triple nine rupees, यानी कि दो हज़ार रुपये में पूरी तीनों काउंसलिंग होने वाली है। तो इतना सारा कुछ मिल रहा है, तो जल्दी से जाके लिंक डिस्क्रिप्शन पिन कमेंट में डाल दिया, जल्दी से ज्वाइन कर लो, बाद में प्राइसेस इंक्रीज हो सकते हैं, सो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। तो अब जाकर के नेक्स्ट प्रोसेसेस देखते हैं कि और क्या करना है। तो एप्लीकेशन फॉर्म पे हमने क्लिक किया, जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म पे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ आ जाता है स्टेट ऑफ क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन, आपने जो है कहाँ से पास करा है अपना ट्वेल्थ क्लास, ठीक है, यानी कि आपने उत्तर प्रदेश से अदर देन, तो हमने उत्तर प्रदेश से किया तो उत्तर प्रदेश कर देते हैं, जो बच्चे बाहर से वो कर देंगे। आपका जो डोमिसाइल है वो कहाँ का है, उत्तर प्रदेश का है या आपके पास डोमिसाइल है, ठीक है, आप दोनों में से कुछ भी कर सकते हो। तो आप हम उत्तर प्रदेश से ही तो उत्तर प्रदेश पे कर देंगे। अब कैटेगरी आपका क्या है, ओबीसी एनसीएल है, जनरल है, जनरल ये शेड्यूल कास्ट या शेड्यूल ट्राइब, तो हम यहाँ पे ओबीसी हैं तो ओबीसी कर देते हैं, जिससे कि आपको सर्टिफिकेट जो चाहिए होंगे वो सारा पता चल जाए। सब कैटेगरी है क्या कोई, तो आपके सब कैटेगरी है, कोई आर्म्ड फोर्स से है, फ्रीडम फाइटर है किसी का, फिजिकली हैंडीकैप्ड है, तो जिनमें से कोई है तो कर सकता है, वरना फिर नॉट एप्लीकेबल कर देगा। ट्यूशन फी वेवर वाली सीट, अब देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये टी एफ डब्ल्यू वाली जो सीट है ना वो इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर आपके पास इनकम सर्टिफिकेट है तो आप इनकम सर्टिफिकेट के बेसिस पे यहाँ पे येस कर दोगे। अगर आपने येस कर दिया तो आपका फायदा क्या होगा कि जब आपकी चॉइस फिलिंग स्टार्ट हो रही है ना तो वहाँ पे आपको एफ डब्ल्यू वाली सीट्स भी देखने को मिलेगी। एफ डब्ल्यू वाली सीट का मतलब क्या है, यानी कि आपके कॉलेज की जितनी भी फीस है उसमें जो ट्यूशन फीस है वो आपकी माफ़ कर दी जाएगी, पूरी की पूरी वापस हो जाएगी। लगभग सेवेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ इनकी ट्यूशन फीस है वो आपकी पूरी माफ़ हो जाने वाली है। तो मैं सारे बच्चों को सजेस्ट करूंगा जिनके भी पेरेंट की इनकम जो है लगभग आपके सिक्स लाख से कम है, तो आप लोग सारे बच्चे यहाँ पे इनकम सर्टिफिकेट बनवा लो और फिर फॉर्म को भर लो, तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि बाद में फिर आप ही पछताने वाले हो कि भैया ऐसा क्यों गलती मैंने करी कि नहीं करा। वरना अगर आप यहाँ पे नो कर देते हो तो बाद में आपको दिक्कत होगी, फिर आप सोचोगे इस बात के लिए कि अगर मैं काश यस करता, मेरे पास तो था भी, इनकम भी कम थी, लेकिन मैंने बनवाया नहीं था, ये सब सोच करके तो भैया आपके पचहत्तर हज़ार साल के ज़्यादा लगने वाले हैं, तो ये सोच के भरना। इसके बाद जाकर के आ जाता है हमारा बैंक अकाउंट डिटेल्स। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपका जो है अगर रिफंड रिफंड लेना पड़ गया तो आपको यहाँ पे डिटेल्स भरनी पड़ेंगी उस चीज़ के लिए। पहले आपका नेम भरना है अकाउंट होल्डर का, फिर जाकर के अकाउंट नंबर भरना है, वही अकाउंट नंबर को फिर कंफर्म करना है, फिर उसी बैंक का आईएफएससी कोड आपको डालना है, उसके बाद बैंक नेम डालना है, जो उन सभी बैंक है, Punjab national, SBI bank, HDFC, जो भी बैंक है, कहाँ पे उसका ब्रांच है वो ब्रांच यहाँ पे नेम डाल देना है। देखो इसके बाद हमें क्या करना है कि कैंसिल चेक कर सकते हैं या पासबुक कर सकते हैं या screenshot of online account detail, ठीक है, इन तीनों में से आप कुछ भी अपलोड कर सकते हो। तो कैंसल्ड चेक क्या होता है, देखो कोई भी चेक है आपके घर में पापा का, तो आप क्या करोगे उसके ऊपर कैंसल्ड लिख दोगे, वो अपलोड कर सकते हो यहाँ पे, जो भी डिटेल्स आपने ऊपर भरी। वही सेम टू सेम पासबुक है अगर पापा का या जिसका भी आपका खुद का भी है तो पासबुक का डायरेक्ट आप लोग फोटो डाल दोगे यहाँ पे। तो इस तरीके से आपको करना है। देखो डॉक्यूमेंट फॉर्मेट किसमें होनी चाहिए, पीडीएफ में होनी चाहिए, ठीक है। तो कोई भी यार इमेज विमेज मत अपलोड करना, पीडीएफ फॉर्मेट में। तो आपको समझा देता हूँ, चूज फाइल पे क्लिक करना है, जो भी आपकी पीडीएफ है जहां पे भी, तो वो आपको पीडीएफ यहाँ पे अपलोड करनी पड़ेगी। तो देखो हमारे सामने ये रही पीडीएफ, मैं ब्लैंक आपके समझाने के लिए यहाँ पे हम अपलोड पे क्लिक करेंगे। जब आप यहाँ पे अपलोड करोगे तो हो सकता है आपका 500 केबी से ज्यादा हो, तो उस केस में आपको क्या करना होगा, तो उस केस में आपको ज्यादा कुछ नहीं करना है, ऑनलाइन सर्च मारोगे कि यार पीडीएफ कंप्रेसर, तो कंप्रेस हो जाएगा, ठीक है। कंप्रेस करने के बाद फिर यहाँ अपलोड कर दोगे। ये सब मैंने कर लिया, फिर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके येस पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। येस पे क्लिक करने के बाद फिर हमारा ये एप्लीकेशन फॉर्म आगे प्रोसीड होगा, थोड़ा सा वेट लगा रहा है, ठीक है। अब देखो क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स हमें पहले फिल करनी है, तो क्लास ट्वेल्थ की डिटेल्स फिल करने के लिए तो हम पास हो चुके हैं। कौन सा ईयर है, ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में ही हमने पास किया है। रिजल्ट मोड हमारा परसेंटेज में ही आया। टोटल कितने मार्क्स थे आपके, जो भी बोर्ड आया तो उस बोर्ड में आपके टोटल कितने मार्क्स थे, मान लो आपके फाइव हंड्रेड मार्क्स का था टोटल, उसमें से आपके फोर हंड्रेड मार्क्स आ गए, राइट। फिर परसेंटेज क्या बनी वो यहाँ पे क्लिक करोगे तो अपने आप ही आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद जाकर के सब्जेक्ट वाइज हमें मार्क्स थोड़े से लगाने हैं, जो भी हमारे मेन सब्जेक्ट्स हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल फिजिक्स में हम पास हो चुके हैं। फिजिक्स का पेपर जो टोटल हमारा था हंड्रेड मार्क्स का हो गया, उसमें से हमारे नाइन्टी मार्क्स आए थे, राइट। इसके बाद ऐसी सेम टू सेम मैथमेटिक्स का हंड्रेड मार्क्स का था, ठीक है, उसमें आपके एटी मार्क्स आ गए थे, राइट। इसके बाद जाकर के देखो तीसरा सब्जेक्ट आपका केमिस्ट्री भी हो सकता है, बायोटेक्नोलॉजी, बायोलॉजी, कंप्यूटर साइंस, ठीक है, इनमें से कुछ भी हो सकता है। तो हमारा कौन सा है, केमिस्ट्री हो गया, जो भी हो गया, तो पास हमने कर दिया। ये भी हंड्रेड मार्क्स का था और हमारे यहाँ पे नाइन्टी आ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आ जाएगा हमारे परसेंटेज की इन तीन सब्जेक्ट्स के हिसाब से हमारे क्या परसेंटेज है। ये सब फिल करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है, देन येस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसके बाद देखो थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि ये वैसी वेबसाइट है। इसके बाद देखो हमें एड्रेसेस फिल करने हैं। एड्रेस में फिल क्या करना है, सबसे पहले आपका विलेज का नेम या आपका जो हाउस नंबर है वो आप फिल कर सकते हो, ठीक है। ये हमने कर दिया। फिर जो लोकेलिटी वो आप डाल सकते हो, पुलिस स्टेशन गाँव में रह रहे होगे तो ये सब डाल सकते हो, वरना फिर यहाँ पर जाकर के डायरेक्ट आपकी जो लोकेलिटी है वो डायरेक्ट यहाँ पे आप फिल कर दोगे जहाँ से भी आप रहने वाले हो, जो भी एड्रेस है, कॉरेस्पॉन्डेंट एड्रेस, ठीक है। फिर यहाँ से कंट्री सेलेक्ट कर लोगे कि इंडिया है।
स्टेट सेलेक्ट करो कि स्टेट आपका कहाँ से है, जो भी है, मान लो हमारा दिल्ली है तो हमने दिल्ली एनसीटी सर्च किया तो यहाँ दिल्ली आ गया, ठीक है। जो भी आपका स्टेट है वो आप कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस में डाल दोगे, ईस्ट दिल्ली है, फिर पिन कोड यहाँ पे डबल जीरो नाइन सिक्स ये हमने डाल दिया। अगर आपका कॉरस्पॉन्डेंट एड्रेस और ये आपका परमानेंट दोनों सेम है तो आप यहाँ पे टिक कर दोगे। अगर आपका परमानेंट एड्रेस दूसरा है, यूपी यूपी का भी है, तो आप वो भी यहाँ डाल सकते हो अलग अलग से, ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं आती एड्रेस से। फिर ये करने के बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है, देन येस पे क्लिक कर देना है। जब हमने येस पे क्लिक किया तो उसके बाद जाए कि हमारे सामने क्या आ जाएगा, प्रीव्यू एंड फाइनल सबमिट करने के लिए। तो आपकी सारी डिटेल्स सामने के सामने आ चुकी हैं, तो ये सारी डिटेल्स आप अच्छे से चेक कर लेना। मैं तो ब्लर कर दे रहा हूँ क्योंकि जिस बच्चे की डिटेल्स है यार, मैं नहीं चाहता किसी और के पास जाए। तो ये सारा कुछ आप अच्छे से चेक कर लोगे। यहाँ पे जो मैंने यार अपलोड किया वो भी मैं यहाँ से चेक कर लूँगा, जो भी मैंने पासबुक अपलोड करी वो मेरी सही है कि नहीं, तो यहाँ से मैं चेक कर लूँगा। मैं तो आपके लिए ब्लैंक समझाने के लिए मैंने करी है, तो वो भी मैं देख लूँगा, ठीक है। ठीक है, तो मैंने सब कुछ देख लिया। देखने के बाद जाकर के आई हेयर बाय डिक्लेयर पे क्लिक करूंगा, ठीक है। इस पर क्लिक करने के बाद सेव एंड फाइनल सबमिट पे क्लिक करके, तो ये आपको कब फाइनल सबमिट करना है, जब तक आप पूरा कंफर्म ना हो जाओ तब तक इस पर क्लिक मत करना, मैं अभी से समझा रहा हूं, क्योंकि बाद में फिर आप एडिट करने के लिए दिक्कत होगी, तो इसलिए अभी से ध्यान से दो बार चेक कर लेना, फिर जाकर के येस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही येस पे क्लिक करोगे तो अब हमारे सामने क्या आएगा, रजिस्ट्रेशन फी को पे करने का सीन, ठीक है। तो यहाँ पे पे रजिस्ट्रेशन फी पे क्लिक करेंगे। जैसे ही हमने पे रजिस्ट्रेशन फी पे किया तो यहाँ पे एक्सिस बैंक का गेटवे इन्होंने ले रखा है, यहाँ से क्लिक करके पे फी पे हम लोग क्लिक करेंगे। पे फी पे करने के बाद जाकर के यहाँ देखो टोटल हमें ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। तो HBTU का थोड़ा सा ज़्यादा एक्स्ट्रा ले रहे हैं दूसरों को कंपैरेटिवली UPTU सबके, तो आपको ये देख सकते हो, ठीक है। फिर आपको करना क्या है, यहाँ पर क्लिक करके प्रोसीड फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है। तब आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे कि आपको कौन कौन सा मोड मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ देखो यूपीआई भी है, credit card, debit card, NEFT, cash, सब कुछ है, ठीक है। तो मान लो किसी बच्चे के, ज़्यादातर बच्चे यूपीआई करेंगे तो यूपीआई आईडी यहाँ डालोगे, वेरिफिकेशन कोड जो दे रखा है ईडब्ल्यूबीआई जो भी है ये डाल करके फिर जाकर कंप्लीट पेमेंट ऑन फोन पे कर दोगे, फिर आपके फोन पे आ जाएगा यूपीआई, वहां से पे कर दोगे, दैट्स इट. तो आपको पूरा का पूरा मैंने समझा दिया, पूरा Step by Step process सब कुछ समझ आ गया होगा। तो इसके बाद जब ये कंप्लीट हो जाएगा फिर आपके सामने चॉइस फिलिंग आ जाएगी। लेकिन यहाँ चॉइस फिलिंग में देखोगे तो बहुत सारे आपको प्रेफरेंसेस देखने को मिलेंगे, बहुत सारी ब्रांचेस देखने को मिलेगी। अगर आप चाहते हो कि आपकी रैंक पे बेस्ट जो मिल जाए, मैंने ऑलरेडी ये चीज़ समझा भी दी आपको, तो आप जाकर के जल्दी से काउंसलिंग सपोर्ट ज्वाइन कर लो। बस HBTU लोगे तो थोड़ा घाटे का सौदा होगा, क्योंकि ओनली वन थाउजेंड रुपीज़ अगर बस HBTU अप्लाई करना है, मैं बोलूँगा कि तीनों में अप्लाई करके चलो, UPTU, triple MUT, HBTU तीनों अप्लाई करके चलो तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, या HBTU के साथ कम से कम UPTU में तो अप्लाई करो। तो उन सभी के लिंक डिस्क्रिप्शन में जाके काउंसलिंग सपोर्ट ज्वाइन कर लेना।
तो आई होप सो कि आपको सारा का सारा कुछ समझ आ गया होगा। फिर भी कुछ डाउट्स और बचते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और हाँ, ध्यान से जाके काउंसलिंग सपोर्ट ज्वाइन कर लेना, क्योंकि बाद में फिर पछताओगे कि यार बेकार क्यों मिल गया, ठीक है। तो जल्दी से जाके ज्वाइन कर लेना। सो बस यार, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।